नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी सीरीज में जिसका नाम है Scaleup2.0। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं the secret to a great brainstorm. Business में जो लोग बातें करते हैं ना आपस में, कैसे कैसे करें business, कैसे अपने प्रोडक्ट पे काम करें, तो उसको बातचीत को ब्रेनस्टॉर्म कहा जाता है। और उसमें भी जब ब्रेनस्टॉर्म करें तो क्या चीज़ हम खोजें, क्या चीज़ business में हम इकट्ठा करने की कोशिश करें। Design an 11 star experience. 11 star experience को कैसे डिजाइन करें। हम लोग पता नहीं कितने महीने पहले इसको पढ़े थे, हमने वीडियो बनाया था और वैभव को अभी भी इसके बारे में याद है, मुझे भी थोड़ा थोड़ा याद है। It was such an amazing topic to study, but इस चीज़ को हम अगर रिक्रिएट करने की कोशिश करें अपने प्रोडक्ट में तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि एक कस्टमर की शूज में खड़े होना। हम लोग गए थे अभी आनंदा, पूरी तरह से दो दिन रहे हम एकांता। एकांता का अच्छा एक्सपीरियंस था, बट आनंदा के एक्सपीरियंस ने तो हमको ऐसा समझ लो पूरे पानी में डुबो कर धो दिया, पूरा वॉश आउट हो गया एकांता का एक्सपीरियंस। ऐसा लग रहा था जैसे कि हम स्वर्ग में घूम रहे हैं, ऐसा लग रहा था। उसका खाना, कपड़ा, ऑब्वियसली हम लोग पहली बार गए थे, but we were really mesmerised. उसको अगर कोई मुझसे पूछता तो मैं उसको सेवन एट स्टार दे देता, लेकिन यहां पर तो इलेवन स्टार देने की बात आ रही है कि आपके पास कोई कस्टमर आया तो उसको इलेवन स्टार कैसे दें। आइए पढ़ते हैं। जो भी दुनिया के सक्सेसफुल लोग हैं वो कहते हैं अगर आपको as a businessman, as an entrepreneur successful होना है तो आपको कोई पर्टिकुलर डिग्री या नॉलेज सेट, कुछ वर्ड्स नहीं जानना है। आपके पास एक सही टाइप का माइंड सेट होना चाहिए, माइंड जो सही तरीके से चलता हो। कोई बात नहीं, लेकिन ज़्यादातर जो बड़ी बड़ी कंपनीज के जो टेक सीईओज हैं उनके पास अपना खुद का business का या कंप्यूटर साइंस का डिग्री है, जैसे बहुत से लोगों के पास है भाई। हमारे ब्रायन चेस्की बहुत अच्छे कॉलेज से bachelor of fine arts, industries की डिज़ाइन कैसे बनाते हैं उसकी डिग्री है उनके पास, और उनकी एक सुपर पावर है, जब वो सोचते हैं तो डिज़ाइन थिंकिंग करते हैं। आज ये सवाल लेके जाइए, what is design thinking, ये सवाल आपके पास जाना चाहिए। अब मान लीजिए आपको लगता होगा डिज़ाइन मतलब बचपन में डिज़ाइन का मतलब था कि साड़ी में डिज़ाइंस होती हैं, वो डिज़ाइन। मेरी एक फ्रेंड की बहन वो फाइन आर्ट्स में थी, वो बहुत खूबसूरत खूबसूरत प्रिंट डिज़ाइंस, गोल पत्ते, ऐसे नहीं गणेश जी की मूर्ति की जो ज्वेलरीज होती हैं, वो ऐसे डिज़ाइंस बनाती थी। तो आपको शायद लगता होगा डिज़ाइन मतलब मेकिंग थिंग्स प्रिटी, चीज़ों को खूबसूरत बनाना, लेकिन ब्रायन चाहेंगे आप अपनी थिंकिंग को थोड़ा सा शिफ्ट करिए। डिज़ाइन का मतलब कुछ और भी होता है। हमारी डिज़ाइन की डेफिनेशन कुछ अलग है। स्टीव जॉब्स भी डिज़ाइन को अलग तरीके से कोट करते थे। बहुत से लोगों के दिमाग में ये फैलेसी है, ये कन्फ्यूजन है कि डिज़ाइन लुक्स के बारे में है। देखिए आप भी सोचिए, अगर मैं आपसे बोलूँ डिज़ाइन तो दिमाग में क्या आता है?
किसी चीज़ को कैसे बना रहे हैं।
वेरी गुड, ये आपकी नई थॉट I. हमारे जनरेशन में आज जाकर के आप पापा से पूछ लें, चाचा से पूछ लें, इवन संतोष भैया, मनोज भैया, किसी से पूछ लें कैसा डिज़ाइन है, तो लुक्स के बारे में बात करेंगे, कपड़े का पैटर्न, ज्वेलरी की डिज़ाइन, बस यही चीज़ और कुछ नहीं। स्टीव जॉब्स बोलते थे डिज़ाइन किसी भी चीज़ को उसके लिए कहते हैं कि वो चीज़ काम कैसे करती है। जैसे ये देखिए, ये बहुत इंटेलिजेंट डिज़ाइन है। जिस किसी ने भी बॉटल बनाया, कैसे खुलता है? एक दो तीन, लॉक करने के लिए इसके पहले बोतल आती थी, जो शराब वराब की बोतल पुराने ज़माने की, अभी भी कॉर्क, अंदर कॉर्क डालते थे, खुश कर, फिर निकालने के लिए अलग से एक स्क्रू टाइप का आता था, उसको घुसेड़ते थे, उसको गोल गोल घूम के निकालते थे। अब ये दो उंगली से आराम से, ये डिजाइन है। डिजाइन मतलब how it how it works. Brian Chesky बोलते हैं डिजाइन मतलब कोई चीज है क्या। अब हम लोग डिजाइन की बातें क्यों कर रहे हैं? खाली इसलिए नहीं कि कोई चीज देख रहे हैं कहीं ना कहीं स्प्रिंग लगाया है, खाली कोई चीज है बस यही डिजाइन नहीं है, वो और क्या हो सकता है उसके बारे में डिजाइन थिंकिंग चल रही है। बातचीत को ऐसा कर देंगे कि वो एक दिमाग को एक्सरसाइज करने वाला, फ्यूचर को इन्वेंट करने वाला बातचीत बन जाए, ब्रेनस्टॉर्म बन जाए। ये सारी की सारी जो बातचीत होती है वो आपको फोर्स करता है ऐसी चीजें सोचने के लिए जो आपने पहले कभी सोचा ही नहीं कि हो भी सकता है। क्यों ऐसा सोचना? क्योंकि अगर आप अनइमेजिनेबल चीज नहीं सोचोगे, जो चीज पहले हुई नहीं है, तो आप जीत नहीं सकते business में। कल हमने क्या पढ़ा था? आपको जब कोई चीज़ बनानी है तो ऐसी बनानी है कि लोग उसको पागलों की तरह प्यार करें। क्यों? ताकि लोग मजबूर हो जाएं अपने आसपास के लोगों को बताने के लिए, क्योंकि वही एक मार्केटिंग है जो आपको सर्वाइव करा सकती है। कौन सी मार्केटिंग? इसको बोलते हैं word by mouth. Amitabh Bachchan Ananda गए, अमिताभ बच्चन किसको बताएंगे? अपने सर्कल वालों को। उनके सर्कल वाले किसको बताएंगे? उनके सर्कल वालों को। प्राउडली बताएंगे कि हम ऐसा हाई फाई चीज़ यूज़ करते हैं, तो उनके प्राउडली उनके दोस्त वो भी आकर के। और कोई मार्केटिंग इतनी पावरफुल नहीं है। इलॉन मस्क अपनी गाड़ी के लिए यही मार्केटिंग करते हैं। कौन सी मार्केटिंग? ये क्या होता है? वर्ड बाय माउथ मार्केटिंग क्या होती है? मतलब कोई ऐसा पागलों की तरह इतना अच्छा बनाओ, ये है अच्छा बनाओ is the most important thing. Word by mouth तो सबको पता है कि हाँ मुंह से बोला जाता है। मैं अपने दोस्तों को बताऊंगी, you make something so so great that people love it and they want to tell about it. You know I use only Prada, show off के लिए चीज हो गई हो, गुच्ची। और अगर आपको ऐसी कोई चीज बनानी है जिसके बारे में लोग बात करें, तो आपको पहले ऐसी चीज करनी होगी जो अभी स्केलेबल नहीं है।
तो सबसे पहले जो ऑर्डिनरी चीज़ें बना सकते हैं उसको तो आप हटा दीजिए। माइंड एक्सपीरियंस, मतलब समझे मैं क्या बोला? श्रीश नहीं समझ पाया, गाली दिया मैंने। माइंड को पागल करने वाला चीज बनाई है आप, माइंड बॉगलिंग, जो हर कोई chat GPT chat GPT chat GPT सब बता रहे हैं किसी को। तो इसी चीज को ट्राई करने के लिए इन लोगों ने अपने business का पार्ट को ट्राई किया कि चलो देखते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, एक फाइव star experience कैसा होगा। अगर कोई आदमी किसी प्रोडक्ट या सर्विस को यूज कर रहा है तो उसको फाइव स्टार व्यू कब देगा? सबसे पहले वन स्टार से लेकर के हम इलेवन स्टार तक जाएंगे। नॉर्मली फाइव स्टार तक होता है। जो दुनिया का सबसे बड़ा होटल है, जो सबसे पॉश होटल है, उसको भी सेवन स्टार है। हम इलेवन स्टार तक जाएंगे। अब देखिए कैसे इमेजिन करते हैं। सबसे पहले वन, टू और थ्री स्टार वो होगा जिसमें कि आप अपने एयरबीएनबी बुक किया था, वहां पहुंचे और वहां पर कोई है ही नहीं, ताला बंद, टक टक टक, भैया मैंने पैसा दे दिया है, मुझे अंदर जाना है, नोबडी is there. हमारे साथ ऐसा हुआ था एक बार, हम पहुंचे थे एयरबीएनबी दिल्ली, श्रीश था हमारे साथ, और वहां गाड़ी घूम रही, गाड़ी घूम रही, चक्कर काट रहे हैं, मिल नहीं रहा जगह। फिर जब फाइनली पहुंचे, इतना लेट से आए आप लोग, चिल्ला रहे थे हमको। किसी तरह से हमको चाबी मिली, अंदर गए। उनका घर बहुत अच्छा था, लेकिन ये जो एक्सपीरियंस था ना, बीस मिनट तक हमको बाहर वेट कराया था। तो खैर आपको वेट करना पड़ा, तो इसलिए आपने शायद उसको गुस्से में थ्री स्टार दे दिया। तो अगर वो कोई आता ही नहीं है और आपको अपना पैसा वापस लेना पड़ता है तो ऑब्वियसली ये जीरो या वन स्टार होगा, और फिर आप उस ऐप को दोबारा या उस सर्विस को दोबारा कभी यूज़ नहीं करेंगे। मैं आप सच बता रहा हूँ, एकांता का एक्सपीरियंस मेरे को लगता है मैं one two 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 three star दूंगा। उसका फूड अच्छा था, उसके वेटर्स अच्छे थे, रूम भी अच्छा था, लेकिन जो सर्विस हम लेने गए थे उसको मैं मुश्किल से टू स्टार या थ्री स्टार दूंगा। आनंदा को फाइव स्टार दूंगा। अब five star experience Brian Chesky का, आपने खटखटाया, दरवाज़ा खुला, आपका स्वागत किया अंदर, ये कोई बड़ी बात नहीं है। अरे पता है मैं गया था वहाँ पर होटल में, दरवाज़ा खोल दिया, कोई बड़ी बात नहीं है। आप बोलेंगे यार मैंने एयरबीएनबी लिया था, ठीक है, दरवाज़ा खोला, लोग आए, not a big deal. Brian Chesky बोलते हैं हम लोग सोच रहे थे सिक्स star experience कैसा होगा, आप लोगों के हिसाब से कैसा होगा। श्रीश, कि ऐसा कुछ जो आपके फ्रेंड्स को पता चले। मैंने इसको करने की कोशिश की बिना पढ़े, लेकिन मैं सोच ही नहीं पा रहा था। आप नॉक करते हैं, दरवाज़ा खुलता है और आपका होस्ट बोलता है अरे आइए प्लीज़ प्लीज़ आइए सर, हमारे घर में आपका स्वागत है। श्रीश बोलता था जब बचपन में ये छोटा सा था, बड़े पापा आपका स्वागत है। और वहां पर आपके पास बगल में एक टेबल पे रखा हुआ है welcome gift, कोई भी गिफ्ट रखा है, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। अगर आप वाइन लेते हैं तो एक वाइन या कोल्ड ड्रिंक या चॉकलेट। आपने फ्रिज खोला, उसमें बहुत साफ सुथरा पानी रखा हुआ है ठंडा। बाथरूम में गए, वहाँ पर साबुन, टॉयलेटरीज, टॉवल, शैम्पूज, ये सब रखे हुए हैं। और इस तरह से जब आप वहाँ पहुँचते हैं और आपको सब कुछ अच्छा अच्छा मिलता है तो बोलेंगे यार होटल में और यहाँ में कितना डिफरेंस है, होटल तो बहुत पैसा लेता है, तो कम पैसे में वो सब दे रहा है, तो मैं यहीं आऊँगा एयरबीएनबी।
अब सेवन star experience, आप दरवाज़ा खटखटाते हैं और आपका दरवाज़ा खोलते हैं रीड हॉफमैन। रीड हॉफमैन आप लोग नहीं जानते होंगे, हम लोग खुलवाते हैं किससे? मिस्टर मुकेश अंबानी से या, या अमिताभ बच्चन से खुलवा देते हैं, या सलमान खान आ गए। शीश के लिए भुवन बाम, आपके लिए शाहरुख खान और आपके लिए काइली जेनर दरवाज़ा खोलती हैं, रीड हॉफमैन खोलेंगे। और वहाँ पर वो बोलेंगी, काइली जेनर बोलेंगी, अरे सर आइए प्लीज़, मुझे पता है आपको सर्फिंग पसंद है, मैं आपका स्वागत कर रही हूँ। और वहाँ पर आपके लिए पहले से सर्फिंग बोर्ड रखा हुआ है क्योंकि आपको सर्फिंग पसंद है। और सुनिए सर, आपके लिए हमने पहले से ही सर्फिंग का लेसन बुक कर दिया है। प्लस वो बोलते हैं आपको अपनी टैक्सी ले जाने की ज़रूरत ही नहीं है, आप हमारी कार ले जाएंगे। ऐसा हमारे साथ हुआ, बताइए कब? बागड़ी जी के घर पे। तो फिर बोलते हैं शाम को सर हम ताज में जा रहे हैं और सारी बुकिंग मैंने अपनी तरफ से कर रखी है, आपको कोई पैसा नहीं देना। तो आप बोलेंगे वाह यार ये सेवन स्टार है। <laughs> लेकिन अभी रुकिए, सेवन स्टार है, अभी एट नाइन टेन इलेवन बाकी है। अभी आप एयरपोर्ट पे जस्ट उतरे हैं हवाई जहाज से, मेरे सामने लेमोजीन वेट कर रही है एयरपोर्ट पे ही। जब हम यहाँ नागपुर उतरे थे, अभी हम बाहर नहीं निकले थे, नागपुर के सामान उठाया और जस्ट आ रहे हैं, तब तक से पोर्टर हमारा वेट कर रहा था, सर आपके लिए हम वेट करें। और अंदर ही गेट के अंदर हमारा हाथ से लेकर गए थे सामान, ज़्यादा सामान नहीं, सर लाइए सर मैं ले जाता हूँ। तो यहाँ पर लेमोजीन और पोर्टर आपका वेट कर रहा है एयरपोर्ट पे ही। और फिर वहाँ से घर पहुँचे और घर पे वो सब चीज़ जो अभी हमने बात किया, अमिताभ बच्चन और बड़े बड़े लोग वेट कर रहे हैं और आपका वो सब चीज़। नाइन स्टार। मैं एयरपोर्ट पे पहुंचा और वहां पर एक दो ढन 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 परेड चल रही है आपके ऑनर में, सब पो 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 ऑनर में। और वहां पर मेरे लिए एक एलिफेंट वेट कर रहा है, जैसे कि शादियों में होता है इंडियन में, ऐसे ही। नाइन स्टार हो गया, टेन स्टार। टेन स्टार में आपके लिए बीटल्स जो म्यूजिक बजा रहे हैं आपके लिए, रॉक स्टार्स जो दुनिया के सबसे बड़े रॉक स्टार्स हैं, उनको इकट्ठा करके आपके लिए बुलाया गया है। और पाँच छह हजार लोगों को इकट्ठा करके आए, आए, सर आए हमारे लिए मिलने के लिए, सर आए, आ, क्या आप हमारे देश में आए आए आए, जैसे मोदी जी पहुंच गए, मोदी जी का सेरेमनी होगा। इलेवन स्टार आप पहुंचे एयरपोर्ट पे, इलॉन मस्क आता है, जी सर ये सुनिए सुनिए सर, आपकी फ्लाइट जैसे उतरी, अभी चलिए हमारे घर पे, फ्रेश हो जाइए, कुछ खा लीजिए और हम आपको स्पेस में ले जा रहे हैं चक्कर काटने के लिए। बोलते हैं ऑब्वियसली वो जो बड़े बड़े स्टार की बात की हम लोगों ने, वो सब इमेजिनरी है, लेकिन एक पर्पज़ था इस चीज़ का बातचीत करने का। Nine ten eleven star possible नहीं है, फीजिबल नहीं है, लेकिन अगर आप इस तरह का क्रेजी एक्सरसाइज करते हैं तो उसमें बीच में कोई एक स्वीट स्पॉट होता है। तो इस तरह से जब आप एक्सट्रीम एक्सपेरिमेंट सोचते हैं तो आप पीछे की तरफ जाते हैं कि मैं और क्या क्या चीज़ डिज़ाइन कर दूँ, क्योंकि एक एवरेज चीज़ सोचना और करना बहुत आसान है, आपको दूसरों को देखना है और उसी को कॉपी कर देना है, बल्कि आपको ज़्यादा सोचना भी नहीं है, जैसा आपका घर है वैसे ही। बट जब आप एक ग्रेट प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं तो आपको पूछना पड़ेगा how to design eleven star experience, how to design eleven star experience. कल हम लोग पढ़ेंगे स्केल द बिगिनर्स माइंड।
Scale the beginner's mind. I hope आप लोग अपनी नोटबुक में नोट्स बना रहे हैं रोज़ का डेट वाइज हम लोग क्या पढ़ रहे हैं। I can see notebook in everybody's hands and bags with I am so happy to have such great students. Thank you दोस्तों, नमस्कार।